घर पर ही बना लो दिब पारिया नासक दंत मंजन और इसे लगाने से आपके हिलते हुगे दाफ जड़ से मजबूत हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों जिनके दाफ हिल रहे हैं दाफों में कीड़े लग गया है दाफों में केविटी है दाफ पीले हो गई है तो उनके लिए जान रहती है मसूडों से ब्रेडिंग और पस निकलता है मसूडे सूजे रहते हैं मसूडों में आपके बहुत ज़्यादा प्यू निकलता है आपके मुझसे बद्बू आती है मसूडों में ठंडा गर्म पानी लगता है इन सभी समिस्याओं में सबसे असरकारी है यह दंत मन्जन तो आईए जानते हैं इस मन्जन को कैसे बनाना है इससे बनाने के लिए कौन-कौन से जड़ी बूटी लेनी है सब कुछ तो देखे दोस्तों इस दिब दंत मन्जन को बनाने के लिए आठ प्रकार की ओसदियां लेनी है जिसमें से पहली ओसदिय लौंग, दूसरी ओस सदी बभूल चाल यह 8 प्रकार की ओसदिया बहुत ही जबर्जस्त अच्छी क्वाल्टी की आपको लेना है आए जानते हैं इनकी मात्रा और इन ओसदियों की पैच्छान तो देखिए यह है दोस्तों लॉंग आपको लॉंग एड़ करना है 30 ग्राम यह दोस्तों छोटी है 10 ग्राम यह प्रामूल आपको लेना है 5 ग्राम यह अकरकराई रानी आपको इश में एड़ करना है 100 ग्राम यह नीम च्छाल आपको एड़ करना है 50 ग्राम यह बबूल च्छाल आपको इश में लेना है 40 ग्राम बबूल च्छाल देखिए आरवेदिक नुस्त का बनाने क लिए बताएगी सभी जड़ी बूटियां मात्रान साल ले ले जिए इन सभी को अच्छे से साफ सुत्रा कर ले जिए और ये सभी असली होना चाहिए नकली ना ने असले जड़ी बोटियां और साफ सुत्री जड़ी बोटियां और ओचत मातर में ली हुई जड़ी बोटियां को एक खरल मुसल में डाल कर और अच्छे से कूटिए इतना कूटिए कि यह महिन से महिन चूरन हो जाए फिर इसे एक कपड़ा लगा करके कपड़े में डालकर अच्छे से कपड़शन कर लीजिए फिर इस एक ये देखिए ये बन करके तयार हो चुका है चूरन ये चूरन कहिए या फिर इसे आप दंतमंजन कहिए अब इसे आप एक डिब्बे में पैक करके रखिए जब भी अपने दातों पर मालिश किजिगा तकरीब पांस से दस मिनट तक दातों में लगाईए मसूडों में लगाईए और मुए में भरके रखिए एसा करने से आपके दात जो हिल रहे हैं बो जड़ से मजबूत होंगे दातों के केड़े नस्ट हो जाएंगे दात का धर्द खत्म ह जाएगा आपके मसूनों की सूजन मसूनों से पस निकलना ब्लेडिंग मसूने खुलना सभी समिस्यां दूर होंगी पारिया खत्म हो जाएगा ठंडा गरम पाइन लगना ठीक हो जाएगा सांसों की बदबू ठीक हो जाएगी बड़ा जबरजस्त बड़ा ही गुड़कारी य कुछ नहीं करना इसे घर पर बनाकर यूज कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पनाई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलेगा अगली वीडियो में नमस्कार